उपजही एक संग जग माही। जलज जोंक जिमी गुण बेल गाही। सुधा सुरा सम साधु असाधु। जनक एक जग जलधि अकाधु। क्या कहते हैं बाबा जी? दोनों संत और असंत जगत में एक साथ पैदा होते हैं, पर एक साथ पैदा होने वाले कमल और जोंक की तरह उनके गुण अलग अलग हैं। कमल दर्शन और स्पर्श से सुख जाता है, किंतु जोंक शरीर का स्पर्श पाते ही रक्त चूसने लगता है। उसी प्रकार संत असंत हैं, साधु सज्जन हैं। जैसे साधु अमृत के समान होता है, यानी मृत्यु रूपी संसार से उबारने वाला होता है, और असाधु मदिरा के समान होता है, यानी मोह, प्रमाद और जड़ता उत्पन्न करने वाला होता है। दोनों को उत्पन्न करने वाला जगत रूपी अगाध समुद्र एक ही है। शास्त्रों में समुद्र मंथन से ही अमृत और मदिरा दोनों की उत्पत्ति हुई है। जब समुद्र मंथन हुआ था तो उस समय मदिरा भी निकला था और अमृत भी वहीं से निकला था। इसलिए संत असंत इसी संसार में है और इसके कर्ता धर्ता जो हैं भगवान श्री हरि ही हैं। इसलिए दोनों की उत्पत्ति एक ही जगह से हुई है, लेकिन उनमें भेद है, क्योंकि संत जो होता है सदा हितकारी होता है, जन कल्याणकारी होता है, देश के हित उनका, देश के प्रति उनका आत्मविश्वास रहता है, देश के प्रति वो निर्भर रहते हैं, देश की एकता अखंडता के लिए वो हमेशा तत्पर रहते हैं। जो संत सन्यासी होते हैं और जो असज्जन होते हैं वो कैसे भी चाहते हैं कि इस देश को तोड़ा जाए, इस देश में हमेशा कुछ ना कुछ आफत किया जाए। लेकिन संत जो होते हैं, संत तो जन कल्याण की बात छोड़िए, देश कल्याण की बात, वो तो विश्व के कल्याण की बात करते हैं, पूरे संसार के कल्याण की बात करते हैं। संत की जो बातें हैं वो तो पूरे विश्व की कल्याण की बातें ही चलती। इसलिए संत अगर आपको सच्चा संत मिल जाए तो ये जान लीजिए कि आपका जीवन धन्य हो जाएगा। लेकिन आज के समय में संत का मिलना बहुत ही दुर्लभ है। अगर मिलते भी हैं तो उनकी पहचान कैसे करी जाए, क्योंकि जहाँ पे तमाम प्रकार के ढोंगी ही चल रहे हैं, वहाँ पे अच्छे लोगों की पहचान कैसे करी जाए। उस पहचान के लिए ऐसी दृष्टि हमारे पास नहीं है कि हम ये पहचान लें कि वो संत है या असंत है। हम लोग ज़्यादातर करके असंतों को ही, असंतों के ही हम ज़्यादातर करके उन्हीं का आदर सत्कार करने चालू कर देते हैं और बाद में पता चलता है, अरे बाबा ये तो संत नहीं, ये साधु नहीं, ये तो असाधु था, ये असंत था, ये दुर्जन था, ये दुराचारी था, ये कपटी था, ये छलिया था। लेकिन क्या है कि हमारी दृष्टि तो नहीं थी उस प्रकार। इसलिए आगे बाबा जी ने कहा कि भले न भले निज निज कर तूती, लहत सुजस अप लोक विभूति। सुधा सुधा कर सुर सरि साधु, गरल अनल कलिमल सरि व्याधु। गुण गुण जानत सब कोई, जो जही भावनीक तेहि सोई। बाबा जी ने बहुत ही सुंदर बातें कही हैं संत जन के लिए, असंत जन के लिए, समाज के लिए। यहाँ पर उन्होंने जिस प्रकार से बातें कही हैं, भले और बुरे अपनी अपनी करनी के अनुसार सुंदर यश और अपयश की संपत्ति पाते हैं। अमृत चंद्रमा गंगा जी और साधि एवं विष अग्नि कलयुग के पापों की नदी अर्थात कर्मनाश और हिंसा करने वाले व्याघ्र, उनके गुण अवगुण सब कोई जानते हैं, किंतु जिसे जो भाता है उसे वही अच्छा लगता है। जिस इंसान को जो भी भाता है उसे वही अच्छा लगता है। आज का समय है, राम को, भगवान राम को भी मानने वाले बहुत ऐसे हैं, लेकिन न मानने वालों की संख्या भी बहुत ज़्यादा है, क्योंकि बहुत लोगों ने तो भगवान राम को ही काल्पनिक कह दिया है, बहुत लोगों ने हनुमान जी को ही काल्पनिक कह दिया है। लेकिन यह लोग जो थे बुद्धजीवी, आज के समय पे यह बुद्धजीवी में आते हैं। कोई नेता है तो कोई लीडर है तो कोई संगठन करता है तो कोई मतलब ऐसे ऐसे लोगों हैं जो कोई वकील है, कोई जज है, कोई कलेक्टर है, कोई क्या क्या है, ऐसे लोग भी भगवान को के भगवान को मानने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन उनको पता है कि भगवान है कौन, भगवान है कौन, सब मालूम है, लेकिन फिर भी जानबूझ के अनजान बनते हैं।
रीजन क्या है? उनका सबसे बड़ा रीजन है कि समाज में द्वेष फैलाना, समाज में मतभेद डालना और अपना राज्य करना, यही उनका मेन उद्देश्य है और कोई उनका उद्देश्य नहीं है। उनका उद्देश्य है कि हम समाज में अगर समाज में मतभेद फैलाएँगे, देवी देवताओं के प्रति मतभेद फैलाएँगे तो समाज हमारा समाज हमारे साथ रहेगा और दूसरा समाज जो हमें नहीं मानता वो अलग हो जाएगा। इसलिए उनका एक ही मकसद है कि इनमें मतभेद डालो और राज्य करो। आगे बाबा जी ने बहुत सही बातें कही हैं कि भलो भलाई पहले ही, क्या कहा है कि भलो भलाई पहलही लही निचाई नीचू सुधा सराई अमरता गरल सराई अमीच। क्या कहे हैं? ये भला भलाई ही ग्रहण करता है, जो भला होता है वो भलाई ही ग्रहण करता है। जिस प्रकार से चंदन के वृक्ष में तमाम प्रकार के सर्प लिपटे रहते हैं, लेकिन क्या चंदन के अंदर उसका विष चला जाता है? बिल्कुल नहीं जाता। जिस प्रकार से अगर विष है, विष में अमृत डाल दो तो वो विष का अस्तित्व खत्म हो जाता है, वो अमृत ही बन जाए, उसके पीने से कोई नहीं मरेगा। और नीच नीचता को ही ग्रहण किए रहता है, चाहे उसके अंदर कुछ भी आप डाल दो। जिस तरह से एक बिच्छू है वो अपना स्वभाव नहीं भूलती, डंक मारना नहीं भूलती, उसी प्रकार से एक नीच व्यक्ति जो होता है, नीच यानी दुराचारी, अज्ञानी, मूर्ख, सठ, इसको नीच कहा गया है। अमृत की सराहना अमर करने में होती है और विष की मारने में होती है। बाबा जी ने बहुत ही सुंदर सुंदर चौपाई रामचरित मानस में लिखी है। इसका श्रवण करने से इंसान का, हर एक मनुष्य का मन, मस्तिष्क, हृदय बदलने लगता है। इसलिए हम सभी से यही कहेंगे, प्रतिदिन अपने घर में रामचरित मानस का श्रवण करें और अपने बच्चों को भी श्रवण करें, उनको भी सुनाएं। और इसमें ऐसी ऐसी बातें बाबा जी ने लिखी है कि आप धन्य हो जाएंगे। और धन्य है तुलसी बाबा जिन्होंने इस संसार के लिए इतना दुर्लभ अमृत से बड़ा रामचरित मानस का उन्होंने रचना करके संसार के लिए दे के चले गए। तुलसी बाबा को प्रणाम है।